Good morning students, how are you all? Welcome in our English class. So today we are going to start our conversion of interrogative sentences in narration, in direct indirect speech. तो उसमें हम करते हैं, पहले मैंने आपको सिंपल सेंटेंसेस के रूल्स बता दिए थे, यूनिवर्सल ट्रूथ के भी बता दिए थे। आज हम चलते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस पे। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस क्या होता है, पीछे क्वेश्चन मार्क, यानी हमें किसी ने क्वेश्चन पूछा होता है। तो जो डब्ल्यू एच से स्टार्ट होते हैं क्वेश्चंस, जैसे what, where, when, which, whose, whom, how, how, H O W, how भी डब्ल्यू एच फैमिली में आता है। तो जब इनसे स्टार्ट होते हैं तो हमारा रूल अलग होता है, डिफरेंट होता है। और अगर हेल्पिंग वर्ब यानी is, am, are, was, were, has, have, had, do, does, can, may, might, तो इनसे अगर स्टार्ट होते हैं तो इसका रूल अलग होता है। बट दोनों में ये बात ध्यान रखने वाली है कि जो हमारा S O N, S O N by one two three का रूल था वो हमारा सेम ही रहता है, उसमें थोड़े से चेंजेस होते हैं। अगर क्वेश्चन में सैड है या सैड टू है, दोनों को हम किस में चेंज करेंगे, आस्क्ड में। कब? जब हमें इंट्रोगेटिव सेंटेंस दिया होगा। तो सैड टू को हम किस में चेंज करेंगे, आस्क्ड में। आई आस्क्ड, हम यहाँ क्या नोट करेंगे, आई आस्क्ड। अब सैड टू को चेंज कर दिया हमने, पीछे क्या रह गया, the child, I ask the child. अब हम ना तो दैट लगाएँगे, ना ही इफ या वेदर कुछ और लगाएँगे, हम सीधा ही क्या लिखेंगे, यही वर्ड उतार देंगे, व्हाट। ओके, व्हाट है तो व्हाट, व्हेन है तो व्हेन उतार देंगे, विच है तो विच, वेयर है तो वेयर, हाउ है तो हाउ. तो हम इसमें यहाँ, यहाँ पर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा की जगह दैट नहीं यूज करेंगे, ना ही कोई और। फिर हम क्या करेंगे, डब्ल्यू एच को यहाँ पर हमने लिख दिया, आर को नहीं हम अभी चेंज करेंगे, हम पहले किसको चेंज करेंगे, प्रोनाउन को। तो पर्सन कौन सा है ये, सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन का रूल क्या है हमारा, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो सेकंड पर्सन में ऑब्जेक्ट क्या है, द चाइल्ड। द चाइल्ड अब ही भी हो सकता है और शी भी हो सकता है, राइट। तो इसके बाद हम यहाँ करेंगे हेल्पिंग वर्ब को। अब ही और शी के साथ क्या लगता है, वॉज लगता है। व्हाट ही और शी वॉज डूइंग, यानी हमने क्या किया, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस को पास्ट कंटिन्यूस में कर दिया। कब किया, सेकंड पर्सन ये उठाने के बाद करना है आपने, ठीक है। और लास्ट में हम क्या लगा देंगे, फुल स्टॉप। इसी के टाइप का पहले हम थर्ड सेंटेंस करते हैं, द टीचर The teacher said to को किसमें चेंज करेंगे? आस्क में yes ask the students okay तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर हम क्या करेंगे? दैट नहीं लगाएँगे या कुछ भी नहीं लगाएँगे, हम क्या करेंगे? वाई जो वर्ड दिया हुआ है, हम वाई चेंज कर देंगे। फिर हम इसको अभी नहीं छेड़ेंगे, हम क्या करेंगे? You second person second person किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा? द स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग अब द स्टूडेंट्स यानी थर्ड पर्सन है तो इसको हम दे में चेंज कर देंगे। ठीक है? दे दे के साथ अब क्या लगेगा पा, पास्ट में? Were they were making a noise clear बेटा? इसी ही टाइप का ये जो फोर सेंटेंस है ये भी how many यानी कि डब्ल्यू एच फैमिलीज़ वाला वर्ड है। तो अब हम इसको कैसे चेंज करेंगे? He said to me said to को किसमें चेंज करने है? मैंने बताया ask me he asked me clear अब क्या करेंगे हम? How many how many अब यहाँ पर हमें पहले ही दिया हुआ, इसमें कोई भी प्रोनाउन नहीं दिया हुआ तो हम ये जो थर्ड पर्सन है इसको चेंज तो नहीं करेंगे ना? हाउ मैनी बॉयज़ आर का क्या हो जाएगा? Very good were how many boys were there were there in अब योर कौन सा पर्सन है? सेकंड पर्सन सेकंड पर्सन को ऑब्जेक्ट यानी कि मी के अकॉर्डिंग अब ऑब्जेक्ट कहाँ आता है? ये देखिए, ये रिकॉल कीजिए, ये रिमेम्बर कीजिए कि मैंने आपको ये टेबल करवाई थी इसमें। अब हमने करना है यू योर यू एक ये माइंड में रखिए आप। एक था मी के अकॉर्डिंग चेंज करना था तो आई माई मी ठीक है? तो वहाँ क्या था? योर योर था ना तो योर की जगह क्या हो जाएगा? माई तो यहाँ योर स्कूल की जगह क्या हो जाएगा? In my school very good और पीछे फुल स्टॉप तो चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होने वाला। He said to me are you going to Delhi tomorrow अब क्वेश्चन पूछा गया है तो हम चीज़ में चेंज करेंगे। आस्क में ही आस्क्ड मी अब हम क्या करेंगे, जब हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हो रहा हो तो ये कॉमा इन्वर्टेड कोमा की जगह हम दो वर्ड यूज़ कर सकते हैं, या इफ़ या वेदर इफ़ या वेदर अब हम क्या करेंगे इसमें? अभी हम हेल्पिंग वर्ब को नहीं उठाएँगे, वो मैंने आपको पहले भी किया। हेल्पिंग वर्ब को हम सब्जेक्ट चेंज ये चेंज करने के बाद लगाते हैं। अब यहाँ भी हम यू यानी सेकंड पर्सन को मी के अकॉर्डिंग यानी कि आई लिखेंगे, उसके बाद चेंज करेंगे। I was going to Delhi tomorrow को किसमें चेंज करेंगे? द नेक्स्ट डे ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में क्लियर किया था। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है वीडियो तो आप जल्दी से उसे देख लीजिए ताकि आपको इंट्रोगेशन भी इजीली क्लियर हो जाए। ठीक है बेटा, तो चलिए आज हम, अब हम नेक्स्ट फिफ्थ करते हैं। The teacher said to me तो सेड टू को किसमें चेंज करना है? Very good ask me the teacher asked me. अब क्या करेंगे, पहले हम कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर क्या लगाएँगे, इफ या वेदर। तो मैंने यहाँ इफ लगा दिया। You second person है, इसको हम मी के अकॉर्डिंग यानी कि आई कर देंगे। फिर हम यहाँ पर हैव का क्या कर देंगे, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को पास्ट परफेक्ट में, यानी कि पास्ट परफेक्ट का रूल क्या होता है, हैड प्लस वर्ब की third form, solved the sum, full stop. If पहले हम यहाँ पर सेकंड हमने पर्सन देखा, पर्सन को चेंज किया, फिर हेल्पिंग वर्ब लगानी है, ये चीज आप नोट करना। अब यहाँ हम ये समझाने के बाद मैं आपको दो सेंटेंसेस देती हूँ जिसके आंसर आपने कमेंट बॉक्स में यूट्यूब पर देने हैं। ओके बेटा, ये देखिए बेटा, आपको मैंने यहाँ दो सेंटेंसेस दिए हैं जिसको आपने सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में बताना है ताकि मुझे पता चल सके कि आपको कितनी क्लियर हुई है। और इसके आंसर्स देने के बाद आप साथ ही में अपना नेम भी लिख देंगे। ये, आ, मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देती हूँ, ये हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट है विल, तो पहले हम जब कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को लगाकर इफ लगा देंगे तो यू को हम पहले चेंज करेंगे, ठीक है। और इसमें हम डब्ल्यू एच वाले से स्टार्ट कर रहे हैं, क्वेश्चन मार्क वाला है, तो इसके आगे हम कुछ भी नहीं लगाएँगे, ठीक है। पहले आप इसको करेंगे चेंजेस, फिर आप वर्ब लगाएँगे। तो ये दोनों सेंटेंसेस मुझे करके जल्दी से कमेंट बॉक्स में दे दीजिए, दे देना, ठीक है। ओके बेटा, बाय।